Welcome back to our channel again, Cyberbugs Cybersecure. We are finding bugs, that's why we are cyberbugs. अगर आपको पता हो तो मैंने इसके पहले ओसिन फ्रेमवर्क और रेड हॉक और द हार्वेस्टर, ये सारे टूल जो है वो मैंने इंफॉर्मेशन गैदरिंग के आपको बताए थे, ठीक है। लेकिन आज मैं आपको पांच ऐसे टूल्स बताने वाला हूँ जो आपको आने ही चाहिए अगर आप एक पेन टेस्टर हो तो, ठीक है। जब भी आप पेनिट्रेशन टेस्टिंग करते हो तो आपको बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहिए जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इनफैक्ट मैंने डायरेक्टेड लिस्टिंग की भी एक और वीडियो बनाई थी, अगर आपने नहीं देखी है तो यार वीडियोस देखो ज़रा सा चीज़ें, क्योंकि ये जो चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ जो फ्रीली अवेलेबल होती है। ओके, अगर मैं आपको बता दूँ जो ethical hacking के कोर्सेस होते हैं, कुछ लोग यही बेसिक चीज़ें जो होती है वो four hundred and five hundred rupees में सेल करते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको जो चीज़ें हैं, जो कंसेप्ट है वो मैं वो यहाँ पे मैं क्लियर करता हूँ। ओके, जो भी मतलब यूट्यूब के रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से जो भी लीगल चीज़ें होती है मैं वही आपको आप तक के पहुँचाना चाहता हूँ, ताकि आप जो सारे लोग हो, मतलब जितने भी लोग cybersecurity में इंटरेस्ट है, जिनको ethical hacking सीखना है, उनके लिए ये जो चैनल है वो बेस्ट चैनल हो, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो फर्स्ट आपका आएगा हुइज़। ओके, हुइज़, यहाँ पे हुइज़ डोमेन टूल्स आपको यूज़ करना है। ओके, सेकंड नेटक्राफ्ट, यहाँ पे नेटक्राफ्ट डॉट कॉम करके टूल है। देन थर्ड टूल रहेगा आपका वेपलाइज़र। ओके, वेपलाइज़र ये एक प्रकार से आपका एक्सटेंशन है, ठीक है, ब्राउज़र एक्सटेंशन। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ब्राउज़र एक्सटेंशन। फोर्थ आपका जो टूल रहेगा वो रहेगा हंटर डॉट आई ओ, ताकि आप ईमेल एड्रेसेस जो है वो गैदर कर सको, ठीक है। आपको एक एक करके सारी वेबसाइट में जाके ईमेल एड्रेसेस गैदर करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली ईमेल एड्रेस जो है वो ईजी तरीके से गैदर कर सकते हो। Then fifth and last one, अब ये जो टूल है, ठीक है, आ, ये tool I think information gather में आप कह सकते हो आ भी सकती है, क्योंकि ये टूल आपको ये बताती है कि आपका जो जीमेल है, ठीक है, वो सिक्योर है या नहीं है। क्योंकि बहुत सारी ऐसी कंपनीज़ हैं जहाँ पे डेटा ब्रीच हुआ है और हैकर ने ईमेल एड्रेसेस और पासवर्ड जो है वो स्टील कर लिए। तो ये वेबसाइट आपको बताएगी कि आपका अगर ईमेल एड्रेसेस सेफ है या नहीं है। अगर अनसेफ है तो आप तुरंत के तुरंत जो पासवर्ड है वो चेंज कर सकते हो, ठीक है। I have been प्योन, ठीक है, ये आपको बताता है डेटा ब्रीच हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो फर्स्ट हम लोग हुइज़ देखते हैं। ब्राउज़र ओपन कर लेना है, सारे टूल्स ब्राउज़र पे अवेलेबल है। Okay, who is domain tools dot com, okay, who is dot domain tools dot com है। अब यहाँ पे जो वेबसाइट है वो मैं अपनी ही वेबसाइट ले रहा हूँ, ठीक है, cyberbugs dot in, and यहाँ पे एच टी टी पी एस लगाना ज़रूरी है, T P S colon slash slash and search करता हूँ मैं। ओके, अब यहाँ पे देखो कैप्चा आपको सॉल्व करना है। पहले कैप्चा नहीं आता था, अभी अभी इन्होंने कैप्चा वाला सिस्टम लगा दिया। गो कर रहा हूँ मैं। अब हुइज़ से आपको क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, ठीक है। अब ये जो footprinting का टॉपिक है वो ethical hacking और पेन टेस्ट के फेज़ में सेकंड फेज़ में आता है। फर्स्ट फेज़ आपको बोलेंगे कि होता है, लेकिन फर्स्ट फेज़ होता है आपका सिलेक्टिंग अ टारगेट, ठीक है, आप क्या टारगेट सिलेक्ट कर रहे हो। देन सेकंड होता है इंफॉर्मेशन गैदरिंग, आप क्या इंफॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट कर रहे हो। ओके, अब यहाँ पे देखो रजिस्टर कंट्री क्या है, India. अब अगर आप एक चाहो तो एक रिपोर्ट बना करके यहाँ पे रख सकते हो, एक मतलब कच्चा जो फाइल होता है, ठीक है, देसी भाषा में अगर बात करूँ तो यहाँ पे आप एक रिपोर्ट फाइल बना करके रख सकते हो। तो मैं यहाँ पे मैं एक रिपोर्ट फाइल बना देता हूँ, ठीक है, रिपोर्ट। सबसे पहले हम लोग क्या गैदर कर रहे हैं, हु इज़, ओके, जैसे कि मैं हु इज़ गैदर कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे रजिस्टर कंट्री क्या है, India, ठीक है, India मुझे मिल गया। देन मेरी वेबसाइट कितने दिन पुरानी है, ठीक है, तो थ्री ज़ीरो नाइन डेज़ ओल्ड, ठीक है। तो अभी अभी जो वेबसाइट है वो मेरी बनी है, आ, बनी थी two thousand twenty one at December twenty four, ठीक है। दो हज़ार तेईस में जो है वो एक्सपायर होगा मेरी होस्टिंग अगर मैं इसे रिन्यू नहीं कराता हूँ तो। ओके, देन नेम सर्वर क्या क्या है, ठीक है, मेरे दो नेम सर्वर्स हैं। अब जो हैकर है वो वल्नरेबिलिटी फाइंड कर सकता है नेम सर्वर से भी, क्योंकि एक डीएनएस जोन ट्रांसफ़र करके वल्नरेबिलिटी होती है। ओके, मैं बताऊंगा फिर कभी आपको। देन आईपी एड्रेस आपको यहाँ पे मिलती है, ठीक है। अब यही आईपी एड्रेस पे बहुत सारे वेबसाइट होस्टेड है। ओके, देन ये जो आईपी लोकेशन है ये डिसाइड करता है सर्वर पे, ओके, ना कि आपको ये एक एग्जैक्ट लोकेशन निकाल करके देता है, ठीक है। अब ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे देखो टेक कॉन्टैक्ट। अब बहुत से लोग ऐसे हैं जो सस्ते होस्टिंग के चक्कर में अपनी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज़ करते हैं, तो यहाँ पे कोई भी पर्सनल इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज़ नहीं हो रही है, रिडायरेक्टेड फॉर प्राइवेसी है, ठीक है, रिडायरेक्टेड फॉर प्राइवेसी है, यानी यहाँ पे जो हुइज़ की इंफॉर्मेशन है वो मैंने लीक होने नहीं दी है, क्योंकि बहुत से लोग अगर आप देखोगे तो वहाँ पे टेक कॉन्टैक्ट होता है, ईमेल एड्रेस होता है, इनफैक्ट उनके घर के एड्रेस भी होता है, ठीक है। तो ये भी एक प्रकार से वल्नरेबल थिंग्स हो सकती है क्योंकि इन्फॉर्मेशन जो है वो डिस्क्लोज हो रही है। ओके, अब ये चीज़ हो गई। नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ नेटक्राफ्ट, नेटक्राफ्ट डॉट कॉम। तो यहाँ पे पहले मैं अपनी वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ ताकि मुझे बार बार टाइप ना करना पड़े, मैं सिंपल कॉपी एंड पेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है। cyberbugs डॉट इन, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। तो पहले हमेशा अपने टारगेट को एक बार ओपन कर लेना ताकि आप उसको बार बार आ, ये ना कर सको, ठीक है, कॉपी मतलब टाइप ना कर सको, हर बार कॉपी पेस्ट से काम चल जाता है। देन सबसे लास्ट में जाके आपको इसको रन करवाना है। ओके, रन करवाने के बाद क्लोज एंड एक्सेप्ट। अब देखो साइट का टाइटल दिखता है कि ये वेबसाइट किस लिए है। ओके, सो यहाँ पे देखो cyber security company Nagpur, best training and courses. Okay, and यहाँ पे आपको नेटक्राफ्ट की रेटिंग मिलती है, ठीक है। रेटिंग के साथ साथ डिस्क्रिप्शन भी आपको मिलेगा। Cyberbugs is a cyber security company in Nagpur, is form to provide cyber security services and cyber security training, ठीक है। ये आपको यहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन भी मिलता है ताकि आपको समझ में आता है जो वेबसाइट है वो किस लिए बनी है। Okay, then same IP address अभी आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। आईपी एड्रेस के बाद यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन तो इसने सिक्योर करके रखा हुआ जहाँ से मैंने डोमेन लिया था। देन नेक्स्ट आईपी एड्रेस हमें पता है, और कुछ मिल रहा है क्या यहाँ पे, वो हमें यहाँ पे देखना है, तो ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब सर्वर साइड में क्या क्या टेक्नोलॉजीज चल रही है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, ठीक है। एक्सएमएल है, यहाँ पे विक्स मैंने यूज़ किया हुआ है, ठीक है। मैंने विक्स के थ्रू जो है वेबसाइट अपनी क्रिएट की हुई है। एंड और कुछ मिलता है क्या? और कुछ तो यहाँ पे नहीं मिलता है। एच टी एम एल फाइव यहाँ पे मिल रहा है। मैंने जो जो टेक्नोलॉजीज़ यूज़ की है अपने वेबसाइट पे वो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो आपको ऑपरेटिंग सिस्टम भी पता चलता है कि आप क्या ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हो, ठीक है। आगे वाले सिस्टम पे, आगे वाले वेब सर्वर पे क्या ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो यूज़ हो रहा है। ओके, अब मैं दूसरी वेबसाइट इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे खुद की ही वेबसाइट पे टेस्टिंग कर रहा हूँ, ठीक है, इसीलिए। अदरवाइज़ बाकी अगर आप चेक करोगे तो पॉसिबल हो सकता है जहाँ आपको पता चले कि उस वेब सर्वर पे क्या ऑपरेटिंग सिस्टम रन कर रहा है। ओके, नेक्स्ट, अभी हमने हुइज़ देख लिया, ठीक है, नेटक्राफ्ट देख लिया। नेक्स्ट है वेपलाइज़र। वेपलाइज़र जो है वो आपको डाउनलोड करना पड़ता है, सिंपल। यहाँ पे लिख दो वेपलाइज़र एक्सटेंशन, ठीक है। अगर आप फायरफॉक्स यूज़ कर रहे हो तो फायरफॉक्स के लिए, क्रोम यूज़ कर रहे हो तो क्रोम के लिए, ठीक है। मैं ब्रेव यूज़ कर रहा हूँ तो वो सेम क्रोम का ही स्टोर लेता है। तो यहाँ पे देखो मेरा ऑलरेडी ऐड किया हुआ है, तो मैं इसको रिमूव नहीं करूँगा, ठीक है। अब ये दिखता कहाँ है आपको, ये पज़ल पे जाना है। पज़ल पे जाने के बाद इसको पिन कर लेना है, ठीक है। जो पिन आपको दिख रहा है उसको पिन कर लेना है। और जैसे ही आप वेबसाइट ओपन करते हो, ये मेरी वेबसाइट ओपन है, यहाँ देखो आपको यहाँ पे काउंटिंग दिख रही है, ठीक है, नंबर दिख रहे हैं, इस पर क्लिक करता हूँ। अब मेरे वेबसाइट पे क्या-क्या टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है वो ये मुझे बताता है, जैसे कि सी एम एस मेरा विक्स है, ठीक है, सी डी एन यूज़ कर रहा हूँ मैं, Google cloud C D N, then React J S use हो रहा है, उसका क्या वर्जन है वो भी यहाँ पे पता चलता है। रिएक्ट जो मैं यूज़ कर रहा हूँ उसका क्या वर्जन है वो भी यहाँ पे पता चलता है, ठीक है। देन और क्या-क्या चीज़ें हैं यहाँ पे, जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरीज आपको पता चलती है एंड इसकी कुछ सिक्योरिटीज़ है तो वो भी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। तो हर एक चीज़ जो है वो आपको यहाँ पे बता देता है कि एग्जैक्टली वेबसाइट में क्या चल रहा है। ओके, अगर कोई वर्जन वल्नरेबल है तो उसको आप अपडेट करके फिक्स करवा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे जे एस का वर्जन 2.3.6 है, ठीक है, ये J S two point three point six exploit करता हूँ मैं, क्योंकि इससे आप फाइंड कर सकते हो कि 2.3.6 से कोई वल्नरेबल है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे कोई भी प्रकार का वल्नरेबिलिटी नहीं है, ठीक है। No direct vulnerabilities have been found this package, okay. तो यहाँ पे कोई भी प्रकार की वल्नरेबिलिटी नहीं है। अगर वल्नरेबिलिटीज़ होती है तो आपको ईजीली जो है वो ऑनलाइन मिल जाता है। तो आपको जल्द से जल्द उस फ्रेमवर्क को, उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को अपडेट करना है, ओके। वेपलाइज़र हो गया। नेक्स्ट देखो, वेपलाइज़र के बाद यहाँ पे हंटर डॉट आई ओ आता है। हंटर डॉट आई ओ पे जाता हूँ मैं। अब हंटर डॉट आई ओ पे मैं मेल ऐसे ही गैदर कर सकता हूँ, ठीक है। इससे कोई इलीगल एक्टिविटीज़ नहीं आती है। जैसे कि मैं S C U dot E D U dot in website ले लेता हूँ, देन सर्च कर रहा हूँ। अब सर्च करने के बाद यहाँ पे देखो ये ब्लर आता है, ठीक है, लेकिन इसके सोर्सेस से आपको ईमेल एड्रेसेस मिलती है। जैसे कि मैं ये लिंक पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, फर्स्ट के दो तीन जो लेटर है उसको कॉपी कर लेना कंट्रोल सी से, देन फाइंड करो कंट्रोल एफ से, पेस्ट, ये देखो मिल गया email. Okay, then next source देखो, ये वाला देखते हैं अभी। जितने भी सोर्स है आपको उससे ईमेल मिल जाएंगे, आपको बार बार वेबसाइट पे जा कर के ईमेल गैदर करने की ज़रूरत नहीं है। कॉपी बहुत से लोग ये मार्केटिंग के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा सिंपल फंडा है, ये देखो मिल गया। तो ईजिली जो है वो आपको ईमेल्स हंटर डॉट आई ओ से मिल जाते हैं। Then Hunter dot I O के बाद आपका लास्ट बचता है आई हैव बीन प्योन, ठीक है। फर्स्ट आपका ये रहेगा, ठीक है, I have been pwn dot com. अब यहाँ पे मैं अपनी वेबसाइट, सॉरी अपना जो ईमेल एड्रेस है वो यहाँ पे पुट करता हूँ, Abhishek Joshi two one six at the rate Gmail dot com and pwn पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो टोटल फोर डेटा ब्रीच हुए हैं, ठीक है। सबसे पहला हुआ है फाइव हंड्रेड पी एक्स, ये हुआ है दो हज़ार अठारह में, ठीक है। मतलब ये पहली लिस्टिंग है इसलिए सबसे पहला बोल रहा हूँ, अदरवाइज लेटेस्ट तो मेरा डोमिनोज पे है, ठीक है। तो स्टार्टिंग पे आते हैं, फाइव हंड्रेड पी एक्स दो हज़ार अठारह में इसकी वल्नरेबिलिटी जो है वो आ, मतलब डेटा ब्रीच हुआ था, कुछ तो भी इसके अंदर वल्नरेबिलिटीज़ हैकर्स लोगों ने फाइंड किए थे, जिससे बहुत ही ज़्यादा अमाउंट ऑफ डेटा जो है वो ब्रीच हुआ है। और मेरा क्या क्या डेटा कॉम्प्रोमाइज़ हुआ वो यहाँ पे सारी चीज़ें दिखा दी है, date of birth, email, then gender, geographic location, name, user name, passwords तक यहाँ पे क्रैक हुए हैं, ठीक है। देन डोमिनोज में दो हज़ार इक्कीस में ये रिसेंटली हुआ था अप्रैल में, अगर आपको पता होगा कि डार्क वेब पे इसके आ, सारे के सारे सिर्फ अगर आप ईमेल पे क्लिक करते हो तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाती थी। एक डार्क वेब में एक प्रॉपरली एक वेब सर्वर चल रहा था, लेकिन अभी वो बंद कर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे ईमेल एड्रेस भी है, name, phone number, physical address और परचेस। देन आई एम में भी email address, names, password, user name, JFET, email address, IP address तक यहाँ पे लीक हुआ है, पासवर्ड एंड यूज़र नेम्स, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि हर एक कंपनी सिक्योर है, कहीं ना कहीं डेटा ब्रीच होते ही है, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं कि अपना जो पासवर्ड है वो हर महीने, हर हफ्ते जो है वो प्रॉपरली चेंज हो जाना चाहिए। हर हफ्ते अगर आप नहीं भी करते हो तो हर तीन महीने में आप चेंज करो, ठीक है। अदरवाइज़ आप टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लगा के रखो या फिर आई हैव बीन प्योन पे आप चेक कर सकते हो। ओके, अब नेक्स्ट मैं मेल देखता हूँ।
cyberbugs 11 क्लिक करता हूँ, ठीक है। ये देखो good news no point found, okay. तो एक भी प्रकार का ब्रीच नहीं हुआ है, ये मेरा लेटेस्ट मेल है, ठीक है। और वो जो था वो काफ़ी ज़्यादा पुराना था, इसलिए जितने भी डेटा ब्रीचेस है वो मुझे मिल गए हैं, ओके। तो यहाँ से आप ये चीज़ें देख सकते हो। और देखो अगर आपको cybersecurity में इंटरेस्ट है, वैसे देखा है तो cybersecurity में बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, ठीक है। तो आप कोर्सेज़ पे जा सकते हो। कोर्सेज़ पे जाने के बाद अगर आपको इंडिविजुअल कोर्स करना है तो आप इंडिविजुअल कोर्स कर सकते हो। अदरवाइज़ हम लोग 25 टू 20,000 में all over cyber security bundle course भी हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर आपको ethical hacking के लिए चाहिए तो सिंपल अप्लाई नाउ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मॉड्यूल्स भी आप देख सकते हो, एनरोल नाउ पे भी आप क्लिक कर सकते हो। तो आपका जो session है वो लाइव रहेगा, ठीक है। कोई रिकॉर्डेड session आपको नहीं मिलता है, ठीक है। लाइव प्लस रिकॉर्डेड मिलेगा, यानी लाइव जो session होगा उसी का ही आपको रिकॉर्डेड session मिलेगा ताकि आपको चीज़ें समझ में आए, ठीक है। देन कोर्स मॉडल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कोर्स दिख जाते हैं कि हम लोग क्या-क्या चीज़ें पढ़ाने वाले हैं। अब यार देखो यहाँ पे जो कोर्स है सिर्फ 37 मॉड्यूल है। आप बोलोगे कि यार यहाँ पे सिर्फ 37 मॉड्यूल्स है, लेकिन हमने तो बहुत ज़्यादा मॉड्यूल्स देखे। अब क्या होता है ना, ये एक स्कैम होता है, ठीक है। सपोज़ मैंने यहाँ पे नेटवर्किंग में मॉड्यूल 2 लिख दिया। अब बहुत से लोग क्या करते हैं, नेटवर्किंग को एक्सपांड कर देते हैं, लाइक इसी के अंदर आपको मतलब 10-15 टॉपिक दिखा देंगे, like I D S I P S हो गया, I P address हो गया, आई ओ एस हो गया, I S O हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो है वो एक्सपांड करके दिखा देते हैं और बोलते हैं कि हमारे पास इतने सारे मॉड्यूल्स हैं, ठीक है। तो अगर आप डेमो करना चाहो तो आप डेमो क्लासेस भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद ही जो है वो पेमेंट होता है आफ्टर सेटिस्फेक्शन। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना cyberbugs को। मिलते हैं अगले वीडियो पे।